हाई फ्रेंट्स वेलकम टो माई चैनल बहुत-बहुत स्वागत है आप सभी का तो फ्रेंट्स आज हम एक नई मेडिसीन का रिव्यू देखेंगे इसके बारे में हम इसके इफेक्ट, साइड इफेक्ट, बेनिफेट्स, डोसेज आपको इसे कैसे लेना है और आपकी बॉड़ी पर यह कैसे काम करती है यह सब कुछ देखेंगे इसकी कंपनी से लेकर हम इसकी प्राइजिंग तक इसका पूरा रियू देखेंगे साइडै Indy आज हम बात कर रहे है पेंटृंज ब्सका के अबको यह अलगल कमपनी में मिल सकती है अब जो हम बात कर रहे है particularly पेंटल्डीज कंपनी की बात कर रहे है यह लेकित के इस कंपनी के तब्स डेंट आपको आ जाती है यह टैबलेट आपको गैस्टरोइसे फेगल एसिड रिफलेक्ट डिजीज के लिए यूज होती है आपके पेट में गैस बनना गैस की वज़े से होने वाला पेट दर्द और गैस में अगर एसिड की मातर आप ज़ादा हो जाती है तो ऐसे में आपको ऐसी टैबलेट रिकमेंड करते हैं डॉक्टर इसे लेने के लिए प्रिस्क्रिप्शन बहुत ज़्यादा जरूरी है तो आप बिना प्रिस्क्रिप्शन के इसे बिल्कुल भी मत लीजिएगा इसके side effect के बारे में बात करेंगे पहले हम इन दोनों content के बारे में बात कर लेते हैं यह आपके body पर आपको कैसे काम करते हैं तो pentaprozole है एक inhibitor है यह आपकी पेट की acid की मातरा को कम करता है और पेट दर्थ में आराम देता है आपके heartburn में जैसे आपके सीने में जलन होती है गले में जलन होती है इस तरह के problems में यह आपको रहत देता है खटी डका राना भी इससे कम हो जाता है और domperidon है एक prokinetic है जो आपके पेट की आतों की अकडन को कम करता है पाचन तंत्र को आपके सुधारता है जो भी आपके पाचन तंत्र में बिगाड़ है आपका पेट स है मिलके आपकी gastric problems को acidity को कम करते हैं और friends आपको इसे सुबह खाली पेट लेना बहुत ज़्यादा जरूरी है आप जब भी सुबह उठे तो पहले अपना मुह साफ करने के बाद आपको इस टैबलेट को ले लेना है और उसके आदे गंटे के बाद आप कुछ भी खा सकते हैं इसे लेने के तुरंत बाद आप कुछ भी ना खाएं इसे हो सकता है कि आपको उल्टी हो जाए तो फिर वह आपकी जो भी दवाई है पेट के अंदर की तो उल्टी के तुरू बाहर निकल जाएगी तो आप जब भी इस टैबलेट को ले तो आदे गंटे के बाद आप जो भी नास्ता करना है वो आपको आदे गंटे के बात करना है इसे लंबे समय तक लेना बहुत ज्यादा हानफुल है आपके लिए आपकी हड़िया कमजर हो सकती है मैगनेशेम की कमी हो सकती है इसे लेने के बाद और कोई भी टैबलेट आपको लेनी की ज़रुत नहीं को डॉक्टर की सला की अनुसार लेना बहुत ज़्यादा जरूरी है आपको जितने भी डॉसिस डॉक्टर लिख कर दे रहे हैं तो आप उतने डॉसिस लीजेगा अगर दो हफ्ते तक इसे लेने के बाद भी आपकी एसे लिडिक प्रॉब्लम में आपको सुधार नजर नही चैबलेट को पते हैं आपको कोई और भीमारी हो या फिर हो सकता है आपकी स्टोन की कोई आपको प्रॉब्लम अगर पेट दर्द हो रहा है तो ऐसे में आप डोक्टर को बताई कि लेने के बाद आपको दो हथते हो चुके हैं और आपको अभी तक कोई फर्किसमें नहजर नहीं आया है और फ्रेंट्स अल्कोहल वाले जो भी लोग है अल्कोहल कीद्नी लीवर यह जो पेशन्स है यह डॉक्टर की सला के हिसाब से ले सकते हैं कोई प्रॉब्लम नहीं है इसकी कंपनी की अगर हम बात कर रहे हैं तो यह दिखें लिटल ग्रेव कंपनी की है और इसकी अमारपी की बात करें तो फ्रेंट्स देख सकते हैं कि अभी भी एक्सपाइरी इसकी चल रही है तो एक्सपाइर यह बिल्कुल भी नहीं हुई है आज इसकी कीमत इतनी है हो सकता है कि आप अगर इसे बाद में लेने जाए तो कीमतों में उतार चड़ाव नजर आने लगत सब्सक्राइब को पूरा देखने के लिए थैंक इस सो मच